रूही की शादी अंकुश से होती है। रूही एक मॉडर्न और बेबाक किस्म की लड़की होती है। अंकुश की माँ को इस दुनिया से गुजरे हुए कई साल बीत चुके थे और अब उसके पिता हरीश ने एक मॉडर्न और जवान लड़की से शादी की होती है और उसका नाम बेला होता है। घर में दादी सास मालती भी होती है।
अरे ओ मेरी दोनों निकम्मी बहुओं, एक है मेरी बहू और एक है पोता बहू, लेकिन दोनों की भी अकल उनके घुटने में ही है। खैर रूही, इस चुड़ैल बेला के हाथ का सड़ा हुआ खाना खाकर मैं तो तंग आ गई हूँ। अब तू तो मुझे अच्छा खाना बनाकर खिला दे।
आप टेंशन मत लो माँ जी, मैं एकदम धमाकेदार और मसालेदार खाना बनाऊंगी, जिसे खाकर तो आप पागल ही हो जाओगी। मेरा मतलब बहुत खुश हो जाओगी। ओ शट आप, भूलो मत, भले ही मैं उम्र में तुम्हारी बराबरी की हूँ, लेकिन हूँ तो तुम्हारी सास ही, और बहू कभी अपनी सास के आगे नहीं जा सकती। हम्म, क्यों हैरी? बेला डार्लिंग, अब तुम्हारे हाथ का खाना है ही इतना बोरिंग, तो मैं झूठी तारीफ भी क्या ही करूं। रूही, अब तुम ही हमारी बोरियत दूर कर सकती हो।
फिर रूही और बेला दोनों रसोई में खाना बनाने जाती हैं और उस दिन रूही ने बनाई हुई डिशेस बेला की डिशेस से कई ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। वाह वाह वाह, मेरी पोता बहू, तूने तो कमाल ही कर दिया। अरे सीख कुछ अपनी बहू से बेला का केला, बस बोल बच्चन करने से ही खाना नहीं बनता।
घर के सभी लोग रूही के खाने की तारीफ करते हैं और ये देख बेला को बहुत जलन महसूस होती है। रूही की बच्ची, तेरी बैंड तो अब मैं बजाऊंगी, वो भी एकदम अच्छे से। जस्ट वेट एंड वॉच। फिर बेला अगले दिन रूही की बनाई हुई चाय में ढेर सारी नमक और मीठे रेड कपकेक्स में ढेर सारी मिर्च पाउडर मिलाती है। अब देखना, जब सब लोग रूही के हाथ की बनी हुई ये नमकीन चाय और तीखे कपकेक्स खाएंगे, तब आएगा असली मज़ा, क्योंकि तब जाकर होगा एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और एंटरटेनमेंट। <laughs> अरे मेरी प्यारी माँ जी, आपको रसोई में खड़े खड़े दौरे पड़ रहे हैं क्या? या फिर किसी सर्कस वाली चुड़ैल की आत्मा घुस गई है आपके अंदर, जो आप इतना हंसी जा रही हो? तुमसे मतलब मैं हंसू, रोऊं, गाऊं, नाचूं या ठुमका लगाऊं, तुम्हें क्या? फिर बेला वहां से मुंह बनाते हुए चली जाती है। तभी फर्श पर गिरे तेल से उसका पैर फिसल जाता है और वो धड़ाम से अपने बम पर गिर जाती है। आ, मर गई रे, टुकड़े टुकड़े हो गए मेरे बम के तो। आ <laughs> माँ जी हंस ले जितना हंसना है ब्लडी मेरी की चचेरी बहन, क्योंकि आज तो तेरी शामत आने वाली है ब्रेकफास्ट के दौरान। जब रूही सबके लिए नाश्ता लेकर जाती है तभी नमकीन चाय और तीखे कपकेक्स खाकर सबके मुंह में जलन होने लगती है और सभी लोग ताता थैया करने लगते हैं, सिवाय बेला और रूही के।
आ, नहीं, ये इतना तीखा कपकेक क्या तुम्हारी अम्मा ने बनाया था क्या रूही बहू?
हाय हाय हाय, हाँ मर गई मैं तो, कोई पानी दे दे रे, ही भगवान।
अरे नहीं, ये क्या हो रहा है सबको?
रूही उन तीनों को झट से पानी देती है जिससे उन्हें राहत मिलती है। रूही को तीनों से खूब खरी खोटी सुननी पड़ती है और ये सब होते देख बेला के कलेजे को बड़ी ठंडक मिलती है। अरे कल मुही करम जली चिमकांडी, सिलबट्टे की शक्ल वाली बंदरिया कहीं की, आंखों में क्या धूल चली गई है क्या तेरे, जो तूने चीनी की जगह नमक और लाल कलर की जगह लाल मिर्च मिला दी, बेवकूफ नॉनसेंस कहीं की।
सॉरी दादी माँ, अगली बार ऐसा नहीं होगा, पक्का प्रॉमिस।
रूही रात को बहुत सोचती है और तभी उसके दिमाग की बत्ती जलती है। अरे ये बात तो मैंने सोची ही नहीं, सबने वो तीखे कपकेक्स खाकर ताता थैया किया, लेकिन एक मेरी सास यानी वो बेला डायन ही थी जिसे कुछ नहीं हुआ। इसका मतलब ये सारी काली करतूत उस कलमुही बेला की ही है। रूही अब सारा माजरा समझ जाती है और वो अब बेला पर चौबीसों घंटे नजर रखती है। एक दिन जब रूही सो जाती है तभी बेला गैस पर कुकर रखकर कहीं बाहर चली जाती है। अब देखना, जब कुकर फटकर धमाका होगा तब सारा इल्जाम बेचारी मेरी बहू रानी पर ही जाएगा। हम्म, मुझे क्या, मैं तो बाहर हूँ। लो चली मैं अपने घर पर आग लगा के, लो चली मैं, टिंग डिंग टिंग डिंग डिंग डिंग। कुछ ही देर में कुकर फट जाता है और तभी सारा इल्जाम रूही पर आ जाता है। ये सब क्या है रूही बहू, तुमने ही ये कुकर गैस पर चढ़ाया था ना? हाँ रूही, झूठ बोलेगी तो तेरे पिछवाड़े पर कौवा काटेगा। दादी माँ, मेरा यकीन कीजिए, मैंने ये कुकर गैस पर नहीं चढ़ाया है। अब जाने दो, राई का पहाड़ मत बना, जो हुआ सो हुआ, आइंदा से ध्यान रखो बस। ये जरूर उस चांडाल बेला का ही कारनामा है, इसीलिए वो गायब है यहाँ से। अब आए दिन बेला और रूही के बीच छोटी छोटी बातों को लेकर तू तू मैं मैं होने लगती है। ये ओ रूही, तुम तो बहुत ही घटिया खाना बनाती हो। अरे जाओ जाओ माँ जी, घटिया खाना तो आप जैसे घटिया लोग बनाते हैं। क्या कहा तूने? हाँ तो सही तो कहा मैंने। आपको खाना बनाना कहाँ आता है? आपको तो बस दूसरों को चाले चलकर फंसाना आता है। तेरी तो ऐसी की तैसी। दोनों सास बहू एक दूसरे को बेलन से मारने लगती है और तभी वहां पर दादी सास मालती आती है। बंद करो ये जंगली बिल्लियों की तरह लड़ना, और कल मुइयो, अगर तुम दोनों के बीच इतनी ही टशन है तो तुम दोनों आपस में कुकिंग कंपटीशन कर लो। उसमें जो भी जीतेगा उसे मैं कुछ इनाम में दूंगी। तुम दोनों को तीस मिनट में तीन पकवान बनाने होंगे, वो भी एकदम लज्जतदार और स्वादिष्ट होने चाहिए। इससे पता भी चल जाएगा कि कौन है मास्टर शेफ। बेला और रूही दोनों सास बहू राजी हो जाती। तीस मिनट तक कंपटीशन ही चलता रहता है। रूही तेजी से सारा खाना बनाती है और बेला भी पूरी मेहनत करती है, लेकिन तभी अचानक से आखिरी मिनट में लाइट चली जाती है और फिर एक मिनट बाद वापस भी आ जाती है। दोनों सास बहू का खाना रेडी होता है। देखिए माँ जी, मैंने कितने बढ़िया पकवान बनाए हैं। अरे दादी माँ, मेरे भी पकवान देखिए, लग रहे हैं ना एकदम फर्स्ट क्लास। एक मिनट, जरा चक्के तो देखो। फिर मालती उन दोनों के पकवान को चखती है और वो बेला को विजयी घोषित करती है। बेला बहू, तू ही है इस कंपटीशन की विजेता और जीतने वाली को जो मैं देने वाली थी वो है जिम्मेदारी। अब जबकि बेला बन गई है मास्टर शेफ नंबर वन, इसीलिए अब तू ही बनाएगी तीनों टाइम का खाना। और पोता बहू रूही, तू एक बार भी रसोई में कदम नहीं रखेगी, समझी?
ठीक है दादी माँ। क्या ये आप क्या कह रही है माँ जी?
हाँ तो तूने जब इतना स्वादिष्ट खाना बनाया है तो तुझे ही दूंगी ना रसोई की सारी जिम्मेदारी।
नहीं माँ जी, ये मैंने नहीं बनाए हैं। वो लास्ट मिनट पर लाइट गई थी ना, वो लाइट्स डिलीवरी बॉय ने ही बंद की थी ताकि मैं उससे खाना ले सकूं। ये खाना होटल से मंगवाया हुआ है माँ जी।
वो सब मुझे पता है, तूने बस इतना ही नहीं किया, साथ ही तूने रूही को भी कितनी मुश्किलों में डाला है, सब पता चल गया है मुझे। अब तुझे अपनी सारी गलतियों की सज़ा तो मिलकर ही रहेगी और अब से सारा खाना तू ही बनाएगी।
अरे नहीं, मैं तो अपने ही खोदे हुए गड्ढे में धड़ाम से गिर गई। <laughs>
जया और रेखा दोनों सगी बहनें थीं। सगी बहनें होने के बावजूद भी उन दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क था। जया रेखा की बड़ी बहन थी, उसे सिंपल कपड़े पहनना बहुत पसंद था, तो वही रेखा को मॉडर्न कपड़े पहनना बहुत पसंद था। जया बहुत ही समझदार लड़की थी और दूसरी तरफ रेखा जो दुनिया की बिना फिक्र किए जो मन में आया वो करती थी। कुछ दिनों में जया की शादी अमित से हो जाती है। दोनों में सब अच्छा चल रहा था। फिर एक दिन अमित का फ़ोन बजता है। अरे आप फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे? कब से आपका फ़ोन बज रहा है? अरे कोई इम्पोर्टेंट कॉल नहीं है, मैं बाद में देख लूँगा। ऐसे ही हर बार अमित को कॉल्स आते थे। जया को अमित पे शक होने लगता है, लेकिन अमित जया से बहुत प्यार करता था, इसलिए वो उसकी सारी गलतियों को नज़रअंदाज करती थी। फिर एक दिन जया की छोटी बहन रेखा उनके घर आती है। अरे रेखा, कितने सालों के बाद देखा है तुझे, शादी में भी नहीं आई तू। अरे दीदी, अब क्या कर सकते हैं, पढ़ाई का भी आखिरी साल था, करियर भी इम्पोर्टेंट है ना। लेकिन अब मैं आ गई हूँ ना, अब कुछ दिनों के लिए आपके साथ ही रहूँगी। यहीं पे रहकर मेरा जॉब ढूंढने का इरादा है। अरे वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है। तभी वहाँ पर अमित आता है। अमित रेखा की सुंदरता और उसके छोटे कपड़े देखकर पागल ही हो जाता है। अरे ये कौन है? ये मेरी छोटी बहन है रेखा।
वो पिछले दो साल से यूएस में पढ़ रही थी, अभी एक महीना पहले ही इंडिया वापस आई है। ये तो बड़ी अच्छी बात है, अपना ही घर समझ कर रहना, और अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो मुझे कहना। हाँ जीजू। अमित तो पहले से ही ठरकी होता है, ऊपर से जया की सुंदरता और उसके छोटे कपड़े देखकर वो तो पागल ही हो जाता है, लेकिन जया की डर के वजह से उसे कुछ नहीं कह सकता। वो रेखा के साथ वक्त बिताने का हमेशा मौका ढूंढता रहता था। अरे रेखा, घर में बैठकर बोर नहीं हो जाती क्या तुम? तुम्हारी दीदी भी ऑफिस चली जाती है। बोर तो होती हूँ जीजू, लेकिन अब मैं क्या कर सकती हूँ? दीदी को भी तो ऑफिस होता है और आप भी ऑफिस चले जाते हो। अभी तो मैं फ्री हूँ, तो कहीं हम बाहर घूमने चले? अरे वाह, क्या मस्त आइडिया है जीजू, चलो मैं अभी तैयार होकर आती हूँ। जब रेखा तैयार होकर आती है तो अमित उसे देखते ही रहता है। ओ my God Rekha, you are looking so beautiful. तुम मुझे पहले क्यों नहीं मिली? जब मैं तुम्हारी बहन को देखने घर आया था तब तुम वहाँ होती तो मैं तुम्हें ही पसंद कर लेता। सच में। आप भी ना जीजू, बड़े मजाकिया हो। फिर वो दोनों घूमने चले जाते हैं और उनको रास्ते में जया देख लेती है। फिर देर रात अमित और रेखा घर आते हैं। अरे टाइम देखा है क्या कितने बजे है? मैं कब से आप लोगों का इंतज़ार कर रही हूँ, और अमित तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे? मैं तुम्हें कब से कॉल कर रही थी। I am really very sorry Jaya, मेरा फ़ोन साइलेंट पर था। रेखा के साथ टाइम कैसे बीत गया पता ही नहीं चला। और तुम नाराज़ क्यों हो रही हो? अपने साली को घुमाने का हक तो मुझे भी है। हाँ हाँ, वो तो दिख ही रहा है। फिर अमित अपने रूम में चला जाता है। रेखा, अब तुम इतनी छोटी भी नहीं रही कि घर आने जाने का वक्त ही भूल जाओ। और अमित तेरा कोई दोस्त नहीं है, तेरे जीजू है वो। थोड़ी उनसे दूरी बनाए रखेगी तो तेरे लिए ही अच्छा रहेगा। ओहो, पजेसिव। अरे दीदी, जीजू को मुझे घुमाने पे आप इतना नाराज़ क्यों हो रही हो? आपको मुझ पर भरोसा नहीं है क्या? मुझे तुझ पर पूरा भरोसा है, लेकिन लेकिन क्या दीदी? कुछ नहीं, तुम बस अमित से दूर रहना। फिर अगले दिन रेखा घर की साफ सफाई करने लगती है कि वहाँ उसके पास अमित आता है और वो उसे पीछे से पकड़ लेता है। उतने में वहाँ जया आती है। ये सब क्या चल रहा है?
अरे तुम यहाँ? तो ये कौन है? मुझे लगा कि ये तुम हो।
इसने तुम्हारे कपड़े क्यों पहने हैं? आगे से ध्यान रखना, ऐसे किसी के भी गले लग जाओगे क्या तुम? I am sorry Jaya, मुझे सीरियसली पता नहीं था कि ये रेखा है, लेकिन उसने तुम्हारे कपड़े क्यों पहने हैं? अरे जीजू, मेरे सारे कपड़े गीले हो गए थे, इसलिए मैंने दीदी के कपड़े पहन लिए। तभी तो मुझसे गलती हो गई। अच्छा छोड़ो वो सब, मुझे ऑफिस भी जाना है। फिर अमित और जया ऑफिस के लिए चले जाते हैं। अमित तो पहले से ही रेखा को पसंद करता था, लेकिन अब रेखा भी अमित को पसंद करने लगी थी। वो उसका टच भूल ही नहीं पाती। वो अमित के साथ बिताए हुए लम्हों को याद करती रहती थी, लेकिन वो अपनी बहन की डर से अमित को कुछ भी बोल नहीं पाती। अमित की भी वही हालत थी। उसी दिन शाम को अमित घर जल्दी आता है। उसके घर आते ही अमित रेखा को गले लगाता है। अरे क्या हुआ, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? आप शायद दीदी की बात नहीं भूले। अरे उसमें आपकी कोई गलती नहीं थी। रेखा, मुझे जया की बात का बुरा नहीं लगा। मेरी यह हालत तो तुम्हारी वजह से खराब है। लेकिन मैंने क्या किया? तुमने मेरा दिल चुराया है रेखा। मैं तुम्हारे बगैर अब एक पल भी नहीं रह सकता। मुझे तुम्हारा साथ बहुत अच्छा लगता है। तुम्हें पहली बार देखते ही मुझे तुमसे प्यार हो गया था। मुझे भी आप बहुत अच्छे लगते हो, लेकिन दीदी के डर से मैं आज तक आपको कुछ भी नहीं बोल पाई। अब अमित और रेखा का मेलजोल बढ़ गया था। अमित जया को बिना बताए घर जल्दी आता था। फिर रेखा और अमित साथ में क्वालिटी टाइम बिताते थे और जया के आने से पहले वो ऐसे बिहेव करते थे कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं। ऐसे ही कुछ दिन बीतते हैं। एक दिन जया ऑफिस से घर जल्दी आती है और वो अमित और रेखा को साथ में देख लेती है। उन दोनों को ऐसे साथ में देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है। ये सब क्या हो रहा है? अरे दीदी, आज तुम इतनी जल्दी आ गई। अच्छा हुआ जल्दी आ गई, नहीं तो मुझे तुम्हारी काली करतूतों का पता कैसे चलता। मैंने तुम्हें पहले भी समझाया था ना रेखा। अरे दीदी, आप गलत समझ रही हो, हम दोनों तो बस बातें ही कर रहे थे। ऐसे बाहों में बाहें डाल के कौन बातें करता है? मुझे तुम पर पहले से ही शक था, अब मुझे सब पता चल गया है। अच्छा हुआ जो तुम्हें सब पता चल ही गया, अब हमें किसी से कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं है रेखा। इतना कहकर अमित वहाँ से चला जाता है। उसकी बातें सुनकर जया रोने लगती है। मुझे माफ़ कर दो दीदी, लेकिन मैं अमित से बहुत प्यार करती हूँ। आपका दिल दुखाने का मेरा कोई इरादा नहीं था।
रेखा, तुम पागल हो गई हो क्या? तुम्हें अंदाज़ा भी है कि तुम क्या बोल रही हो? तुम अपनी सगी बहन का घर तोड़ रही हो। और तुम्हें सच बताऊं तो अमित को तुम में कोई इंटरेस्ट नहीं है। वो तो हर लड़की पे मुंह मारता फिरता है। बस दीदी, मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी। आपको क्या लगता है कि मुझे आप अमित से दूर करने के लिए कुछ भी कहोगी और मैं मान लूँगी? ऐसा कुछ नहीं होगा। मुझे अमित पर पूरा भरोसा है। जया के लाख समझाने पर भी रेखा नहीं समझती। शादीशुदा होने के बावजूद भी अमित रेखा से शादी कर लेता है। उन दोनों को देखकर जया को बहुत बड़ा झटका लगता है। अब आगे जया के साथ क्या होगा, जानने के लिए हमारा अगला एपिसोड देखना ना भूलें। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।